यहां तो प्रशासन ने भी साफ कर दिया है कि कुरिणा के गंभीर मरीजों के लिए जिवन रक्षक के रूप में इस्तमाल होने वाले रेमेडिसिवर इंजेक्शन का परियाप कोटा उपलब नहीं होने के करण जिले में इसके किलत छेलने पड़ रही है जिला प्रशासन तो अस्पताल में भरती मरीजों की हिसाफ से ही अस्पताल प्रभंदन को इंजेक्शन उपलब करवाने का प्रयास कर रहा है कई निजी अस्पताल आरोप लगा रहे है कि उनकी मांग का 30 प्रतिशन भी नहीं मिलने से दिक्कते आ रहे है इसी किलत के बीच इस इंजेक्शन की काला बाजारी भी रोज ही उजागर हो रहे है आज से 10-12 दिन पुर्फ तक रेमडेसीवर को बलैक में 7-10-12 हजार रुपए तक पेचा जारा था लेकिन अब तो इसकी कीमत 35,000 रुपए तक हो गई है महज 1200 रुपए में मिलने वाले इस इंजेक्शन की कोविट अस्वतालों में कारेरत कुछ वाट बॉय और नर्स चोरी कर बेचने का गोरगदंदा कर रहे है एक दिन पहले ही 35,000 रुपए में एक इंजेक्शन बेचते हुए एक शक्स को पलिस ने पकड़ा अब तो सिटी में इसकी व्यवस्था नहीं होने के कारण मरीजों के परिजिन अपनी जान पहचान के लोगों से पड़ोसी राजियों वशेरों में व्यवस्था करने में लगे हुए है इसके लिए लाखो रुपए खर्श करने को भी तैयार है BCN News के लिए अभिशेक पांसे की रिपोर्ट